कि मैं आपके निर्देशों के पाल ना करूंगा सुझायों के बात करूंगा मैं और ज्यादा टिपनी इसलिए नहीं कर सकता कि प्रतिफक्ष के मादने नेता हमारे जो हैं वोई कहते हैं कि कोई प्रतिपक्ष्म नहीं करें लेकिन आपके सामने समस्य हो गई है आप बोरा जी के बाद सही माने या अशक लाउट जी कि बाद सही माने एक तरह जो भागी समस्या आपके सामने कि सामने कि इसकी निमवन लेकिन मैं मानने जो पतिबक्ष्य सारे नेता हैं उनसे आगरे करना चाहता हूं वो जनता को यह तो रहा है कि उन्होंने केंदर से क्या मांगा राजिस्थान की जनता के लिए हमको ठीका टिपड़ी नहीं करना चाहते हैं वह एक रूपा वागेंगे हम उसमें भी खुश हैं लेकिन कुछ मांगे बतायटों से लाके लेके आएं यह आपकी हमारी सब की जिम्हदारी यह मानिये प्रतिबक्ष्यों नेताओं की जिम्हदारी है आप में केंदर से लॉप डाउन के लिए आगर देनी चीए राज्यों को अगर शिवू से स्वायद्था दे जाती तो मान आपने पास की जो वबस्था जो नए शुरू की है और आपको लॉक्डाउन में जो खुला छोड़ा है इससे लोगों में आत्मिश्वास बढ़ा है निराशा के बादल चटने लगे हैं कल्से लोगों को ऐसे लगने लगा कि हाँ अब आस्मान खुला है आपने अफसरशा काल में 19 रुपे किलो फॉर्टिफाइड आटे की योजना बनाई सब्सक्राइब करना चाहिए इस तरह की योजना जैसी फॉर्टिफाइड आटे की थी आवश्यक बस्तों के लिए आटा तेल दूद इन सब चीजों के लिए योजना बननी चाहिए आदे सुरक्षा का जो बर्तमान जो आधार है वो 2011 की जनसंखिया हिए राज पर करें इससे हमारे लोगों को राजिस्तान के लोगों को फायदा होगा मैं आप यह करना चाहता हूं कि जिन लोगों के पास राशनकार्ट है लेक्त खादिस रुक्षा नहीं चुड़ऑ को इस प्रोना वाईरस के सम लोगों को प्रोधसान रशी आपको इनके रोजगार के हिसाफ से देनी चाहिए क्योंकि यह लंबे समय से बंदें आगे इनके खुलने के संभाव मां पुड़ी मुश्कुश्च मैं विधायक कोश्च के लिए निवदन करना चाहता हूं कि विधायक कोश्च का जो पैसा नए वित्यवर्षका है इसमें से भी सूखे राशन की जरौत अब आगे तक पड़ेगी इसमें पचास बतिशन तक विधायकों को छूड़ दीना जानी चाहिए कि वह सूखे राशन के बारे में भी इस खल्च कर सके जो दिपाने लंबे समय से बन पड़ी है उनको एक बार खोलने की पर्मिशन होनी चीए कोई सामान खराब हो रहा है कोई दुकान बन पड़ी है अंदर ऐसी इस्तिति नहीं हो जाए तो को अंचाही स्तिति हो जाए चीजें सड़ेंगी सामान खराब होगा तो भी आजए परिशानी ज्यादा नहीं है तो उनको समझाइश करके इस हर्ताल को तुड़ा तुड़ाया जाना चाहिए इस वक्त में हर्ताल होना एक अरुची कुर्ण स्थिति है मैं संपर्ट पोर्टल के बारे में आपका ध्यान आकर्शित करना चाहता हूं संपर्ट पोर्टल को लोगों ने अपने का इसàiतों का आदार की शिकायर वो किसी और माध्याम से कर सकता है आप रातरी कालून कर फीज्ड है साथ से शान को साथ वजबजे किया है साथ बज़े आठ बज़े नौ बज़े तब तक तो हम लोग खाना ही पहुंचाते रहते हैं जो खाने के पैकिट है तो यह जो साथ बज़े का समय इसके बारे विचार करना चाहिए वैसे भी रात को निकल नहीं रहे हैं एक समस्य आज आई है आपको पता है सभी तो सो किराइदार है हमको मैं मिनस्फपल नियमों में परिवाटन करके इस बारे में विचार करना चाहिए वह इस तरीके के संकट में एक मतामने या आबादी में जो घंत्ञ है आबादी का वह और शाहिसे बचाओं में बाधक बन रहा सब्सक्राइब करना चाहता हूं और साथ में आपको निवतनिया और करना चाहता हूं कि गरीब लोगों को शमीकों को इनको इनकी बढ़ाने के लिए विटामिन की गोलिया निश्वक दी जानी चाहिए हमारे आड़ी पेल जैसी कुछ कम्पनियां बंद पड़ी हैं जो इस काम में आगे आएंगी उनको आप चालू करेंगे तो लोगों को रोजगार भी मिलेगा और एक ऐसा प्रकुष्ट बनाया जाना चाहिए जो इस बात के विचार करें कि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस से के इंफेक्शन को खतम करने के लिए किस तरीके मशीनों को प्योंगरा है को यह मशीन आ रही है मोबाइल को अभी हम सेनिटाइज करते हैं सेनिटाइजर लगाते हैं कोई अपने दूसी चुछों को पानी से दोता है लेजर से भी इसको डिसिंफेक्शन किया जा रहा है तो और एक और दो सुझाव और हैं एक को बिबिन थांग में विकल्स पड़े हैं जो खराब हो रहे हैं लंबे समय से विकल्स पड़े हैं इनको चुड़ान करके जब इनके बिल का पेमेंट आएगा तो आप केंदर को चुकाते हैं बहुत मुश्किल हो और यह लोगों के सामने अठारा अठारा जब दनीवाद सब्सक्राइब करें जी